The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, मैं हूँ रंजीत झा और आप देख रहे हैं the Live TV. Israel और फिलिस्तीन की जंग में कूदे हिजबुल्लाह ने एक बार फिर से इजराइल पर बड़ा हमला किया है। लेबनान बॉर्डर से सीधे रिपोर्ट जो आई है उसके मुताबिक लेबनान बॉर्डर से सटे इजरायली सैन्य ठिकानों पर हिजबुल्लाह ने बहुत बड़ा हमला किया है, जिसमें सैकड़ों इजरायली सैनिक घायल हुए हैं, कईयों के जान जाने की भी खबर है और जो इस कदर घायल हुए हैं इजरायली सैनिक, उनके बचने की भी संभावना नहीं है, वो अब मौत की भीख मांग रहे हैं। इस कदर हिजबुल्लाह ने हमला किया है। जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक पहले इजराइल ने लेबनान पर हमला किया था, जिसके जवाब में लेबनान एयर डिफेंस सिस्टम भी एक्टिवेट हुआ था और फिर इजरायली सेना को मुंहतोड़ जवाब देने के लिए हिजबुल्लाह ने भी कमर कस ली थी। हिजबुल्लाह के कमांडर नसरुल्लाह ने अपने लड़ाकों को इस कदर ट्रेनिंग दी है कि वो घात लगाकर हमला करते हैं। ऐसा हमला किया है इजरायली सैन्य ठिकानों पर कि इनके होश उड़ गए हैं। जरा यहां सुनिए क्या जानकारी मिल रही है न्यूज 18 पर।
हिजबुल्लाह के मुताबिक उसने यह हमला इजरायली सेना के शिमोरा बेस पर किया, जिसमें इजरायल के कई सैनिकों के बुरी तरह घायल होने की आशंका जताई गई।
तो सुन लिया आपने, खबर बस इतनी ही नहीं है, दावा यह भी किया जा रहा है कि 5000 इजरायली सैनिकों को हिजबुल्लाह ने बंधक बना लिया है और यह बहुत बड़ी खबर है इजराइल को बैकफुट पर ला देने के लिए। नवासी लाख के पॉपुलेशन वाले इजराइल की हालत तो इतनी खराब है कि उसके पास सारे के सारे सैनिक नवसिखुए हैं, जिनके पास पर्याप्त ट्रेनिंग नहीं है। दुनिया में बस एक ढकोसला रचा गया है कि इजराइल बहुत ताकतवर है, उसके पास सब कुछ है, वो कुछ भी कर सकता है, लेकिन हमास के आगे इजराइल तो घुटने टेक ही रहा है और अब हिजबुल्लाह ने भी इनको पानी पिलाकर रख दिया है। जिस इजरायली सैन्य ठिकाने पर हमले किए गए हैं उस सैन्य ठिकाने से खूब गतिविधि होती थी। लेबनान पर हमला किया जाता था, लेकिन हिजबुल्लाह के लड़ाकों ने उन सबको ढेर कर दिया है। अब जिस 5000 सैनिकों के बंधक बनाए जाने की खबर हमें मिली है उस संबंध में जरा अपने स्क्रीन पर देखिए, ये न्यूज 18 ने जानकारी दी है। यहां बताया जा रहा है कि इजराइल के 5000 सैनिकों को हिजबुल्लाह ने बंधक बना लिया है, ऐसा दावा किया गया है। हालांकि यह प्रश्न चिन्ह छोड़ा गया है, लेकिन यह बड़ी खबर है। अगर 5000 को बंधक बनाया गया है तो सोचिए इजराइल की हालत कितनी खराब होने जा रही है। अब ऐसे परिस्थिति में जो रिपोर्ट है अपने स्क्रीन पर देखिए, यह सीधे रिपोर्ट वहीं से है, लेबनान इजराइल बॉर्डर से। लेबनान से लाइव है इजराइल बॉर्डर पर एक रिपोर्टर, नाम है जावेद, न्यूज 18 का ही रिपोर्टर है और इन्होंने ही जानकारी दी है।
कि लेबनान से हिजबुल्लाह ने बड़ा हमला कर दिया इजराइल के सैन्य ठिकानों पर, जिसमें सैकड़ों सैनिकों के घायल हो जाने की खबर है, कईयों के जान गंवा देने की भी खबर है। यह भी कहा जा रहा है कि यह हमला इतना भीषण है, किसी के बचने की संभावना तक नहीं है। जो इलाजरत हैं वो भी शायद बच जाए तो भगवान भला करेंगे, लेकिन बचने की संभावना नहीं है। इजराइल के सेना के ठिकानों पर इस कदर हमला किया गया है। यहाँ हिजबुल्लाह का कहना है कि हमने हमले की ज़िम्मेदारी तो ली ही है, साथ ही साथ पूरी तैयारी के साथ इन पर हमला किया गया था, यह भी इन लोगों ने कबूला है। इसका मतलब साफ़ है कि हिजबुल्लाह ने जो दावा किया, जिस बड़े जंग की बात हिजबुल्लाह ने कर दी थी, अब उसकी शुरुआत हो गई है। यह खबर अब इजरायलियों को सोने नहीं देगी। किस किस मोर्चे पर इजरायली जंग लड़ेंगे, जरा सोचिए, क्योंकि बीते ही दिन पहले जब हिजबुल्लाह के कमांडर ने यह ऐलान किया कि उसके लड़ाके काफ़ी तैयारी के साथ अब इजराइल को मुंहतोड़ जवाब देने के लिए तैयार हैं, उनके पास मिसाइल्स हैं और रॉकेट्स हैं और उन्हें काफ़ी लड़ाकों का साथ मिला हुआ है। सारे लड़ाके हिजबुल्लाह के समर्थन में जोश से भरे हुए हैं जो हमला करना चाहते हैं। इस तैयारी ने ही तो इजरायलियों के होश उड़ाए। हालाँकि इजराइल को लगा कि लेबनान से निपटना उनके लिए बाएँ हाथ का खेल होगा, वो हमला तो कर बैठे, लेकिन जो जवाबी कार्रवाई हुई वो इन लोगों के होश उड़ा देने के लिए काफ़ी थे। तीस तीस रॉकेट दागे गए हैं, ऐसी भी रिपोर्ट सामने आई है। जब अपने स्क्रीन पर यह खबर देखिए, यह रिपब्लिक भारत ने जानकारी दी, इजराइल पर ताबड़तोड़ हमला, लेबनान की ओर से एक घंटे में दागे गए तीस रॉकेट आयरन डोम ने किया नाकाम। यानी कि उनका कहना है कि हमने तो नाकाम कर दिया, लेकिन इस वक्त जो जानकारी मिली, हिजबुल्लाह रुकने वालों में से नहीं है। उसने ऐसे ऐसे हमले किए, ऐसी प्लानिंग की कि इनके सारे जो तकनीक हैं, चाहे आयरन डोम की ही बात क्यों ना हो, हर कोई वहाँ फेल हो गया है। इजरायली सैन्य ठिकाने तबाह कर दिए गए हैं, कई सैनिकों को मौत के मुहाने पर लाकर खड़ा कर दिया गया है। और भारत ने लिखा भी है, इजराइल हमास के बीच जारी युद्ध के बीच एक घंटे में ही इजराइल पर करीब 30 रॉकेट दागे गए हैं। इजरायली सेना का कहना है कि वो तोपखाने के ज़रिए हमले के स्थान पर गोलीबारी कर रहे हैं। वहीं आईडीएफ ने संभावना जताई है कि ये हमले हमास ने नहीं बल्कि हिजबुल्लाह की तरफ़ से किए गए हैं, जबकि हमास ने इन हमलों की ज़िम्मेदारी लेकर सबको चौंका दिया है। हमास ने कहा है कि उसने लेबनान से 16 से ज़्यादा रॉकेट उत्तरी इजराइल पर छोड़े हैं। इनका कहना यह है कि हम हिजबुल्लाह से हाथ मिला चुके हैं, लेबनान में जाकर हमने इस, इतना बड़ा हमला किया है। चलिए इस हमले को मान लेते हैं कि हमास ने किया होगा, लेकिन बिना हिजबुल्लाह के ये संभव नहीं था। और हिजबुल्लाह ने जो इस बार हमला किया है वो सिर्फ़ इसलिए क्योंकि हिजबुल्लाह के ठिकानों को तबाह करने के लिए लेबनान में इजराइल ने बहुत बड़ा हमला किया था। सारी रात बमबारी होती रही, जिसके चलते अब हिजबुल्लाह ने उन्हें कड़क जवाब दिया है और इस कदर जवाब दिया है कि इजरायली के होश उड़े हुए हैं। यहां आपको जानकारी दे दें कि जो हमारे पास रिपोर्ट है हिजबुल्लाह के ताकतवर होने की, कितने मिसाइल्स हैं, कितने हथियार हैं और कैसे ये अपने हमलों को अंजाम देता है, वो जरा अपने स्क्रीन पर आप देखिए। यह टीवी नाइन ने लिखा भी है, तीन लाख लड़ाके, डेढ़ लाख मिसाइलें तैयार, हिजबुल्लाह ने इजराइल को खत्म करने का बनाया प्लान। और इस हमले के बाद भी हिजबुल्लाह ने कहा कि हमने पूरी तैयारी के साथ इस बार इजराइल पर हमला किया है। तो कैसी तैयारी है जरा देखिए अपने स्क्रीन पर। खुफिया रिपोर्ट के मुताबिक हिजबुल्लाह इजराइल के खिलाफ ऑपरेशन हनुका चलाने का प्लान बना रहा है। यानी कि जो यह हमला हुआ है वो ऑपरेशन हनुका के तहत हुआ है। ठीक वैसे ही जैसे हमास ने ऑपरेशन अल अक्सा नाम रखा है, ठीक उसी तरीके से हिजबुल्लाह ने ऑपरेशन हनुका नाम रखा है। यहाँ लिखा गया है, इसके लिए हिजबुल्लाह ने तैयारी कर ली है। हिजबुल्लाह ने इस ऑपरेशन को पूरा करने के लिए तीन लाख लड़ाकों को तैयार किया है। वहीं हिजबुल्लाह ने डेढ़ लाख मिसाइलों का रुख इजराइल की तरफ कर दिया है और धीरे धीरे हमले किए जा रहे हैं। हालांकि इजराइल का कहना है कि वो इनके हमले को नाकाम कर देता है, लेकिन सच्चाई यही है कि इजराइल की हालत खराब कर दी गई है। कुछ तस्वीरें हम आपको दिखा देते हैं। देखिए, ये रूहिन बी ने शेयर किया था, हिजबुल्लाह rockets strike Kiryat Shmona. ये इजराइल का एक क्षेत्र है जहां पर देखिए क्या हालत हो गई है। इस तस्वीर को देखकर आप समझ सकते हैं। वहां आईडीएफ को तबाह करने के लिए हिजबुल्लाह ने पूरे प्लान बना रखे हैं। यहाँ रूहिन बी की एक और तस्वीर देखिए, ये जो आप धुआं देख रहे हैं, धुंधला धुंधला दिखाई पड़ रहा है, इसमें इस तस्वीर को शेयर करते हुए लिखा भी गया है, Hezbollah released footage of them targeting IDF sites with suicide drones accurately hitting their targets. यहाँ कहना है कि हिजबुल्लाह ने कुछ फुटेज जारी किए हैं जिसमें यह बताया गया है कि जो इजरायली डिफेंस फोर्स के ठिकाने हैं उनको टारगेट करके सुसाइडल ड्रोन्स ड्रोन्स गिराए जा रहे हैं, जिसके चलते वहां पर तबाही मच रही है, इजरायली सैनिकों को भागना पड़ रहा है या फिर उनकी जान जा रही है। एक तस्वीर और आप देख लीजिए कि कैसे एटीजीएम अटैक हिजबुल्लाह ने प्लान किया। यह धुएं का जो भयंकर गुबार देख रहे हैं आप, रूहिन बी ने शेयर किया है। इसमें लिखा हुआ है कि Hezbollah conducting ATGM attack towards Israel armed compound, killed at least two of its crew in Lebanon front. जो लेबनानी मोर्चे पर इजरायली जंग लड़ रहे हैं वहां पर हिजबुल्लाह ने इस तरीके से हमला किए कि उस कंपाउंड में ही इजरायली क्रू मारे गए हैं। यानी कि ताबड़तोड़ हमला जारी है। इजरायलियों के होश ठिकाने लगाने के लिए हमास और हिजबुल्लाह ने कमर कस रखी है। जंग बड़ी हो गई है और अगर इस वक्त पांच हजार इजरायली बंधक हिजबुल्लाह के पास हैं तो इजराइल को घुटना टेकना पड़ सकता है, क्योंकि यह इजराइल का इतिहास रहा है, वो अपने सैनिकों को छुड़ाने के लिए हजारों हजार लोगों को छोड़ता है।
फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The Live TV, सच सबसे आगे।